नमस्कार दोस्तों, यूपी में आज चौथे दौर का चुनाव हो गया। नौ जिलों की उनसठ सीटों पर वोटिंग के साथ आज की तारीख में अब तक यूपी की दो सौ इकतीस सीटों पर वोटिंग हो गई, चार सौ तीन सीटों की विधानसभा, यानी आधे से ज्यादा यूपी में चुनाव हो गया। अगर हम इसको एक विश्लेषक के नजरिए से देखें तो चौथे दौर के चुनाव के साथ ये तय हो गया होगा और ये तय हो गया कि दस मार्च को नतीजे जब आएंगे तो सत्ता में कौन रहेगा। योगी आदित्यनाथ की वापसी होगी, दोहराव होगा या बदलाव होगा। अब laxman yadav जी जो आंकड़ों की बात कर रहे थे हम सब लोग कि अब तक जैसे दो सौ इकतीस सीटों पर वोटिंग हो चुकी, अब जो सीटें बची है बाकी तीन चरणों में वहां वोटिंग होनी है, एक सौ बहत्तर सीटें बची है। जैसे बंसल जी ने कहा कि उन्होंने तीसरे दौर तक उनका आकलन है कि एक सौ से ज्यादा सपा हो गई, पार हो गई। वैसे ही कुछ उसी तरह की बात शरद जी भी कर रहे हैं, शरद गुप्ता जी भी, शरद प्रधान जी भी, अशोक वानखेड़े अभी क्या कहेंगे अभी हम उनके पास जाएंगे। लेकिन अब आप चूंकि आप जातीय समीकरण को समझते हैं, बार बार यादव वोट बैंक, गैर यादव वोट बैंक और इन सब की चर्चाएं होती है। चौथे दौर का चूंकि चुनाव हो गया, सारी डिपेंडेंसी उस गैर यादव वोट बैंक पर है जिस अम्ब्रेला ने, जिस गुलदस्ते ने बीजेपी को तीन बार सत्ता दिलाई यूपी में, चाहे चौदह उन्नीस की बात करें चाहे सत्रह की, और उसी पर उम्मीद अखिलेश यादव की भी है। तभी स्वामी प्रसाद मौर्य और धर्म सिंह सैनी और बाकी लोग लोगों की आमद हुई समाजवादी पार्टी। अब चौथे दौर के बाद अब आपका आकलन क्या कहता है, क्या टूट फूट, क्या जोड़ घटाव?
आ, जी, बहुत दिलचस्प है कि आ, इस बात की खुशी होनी चाहिए उत्तर प्रदेश ही नहीं देश भर के हर नागरिक को कि लाख कोशिशों के बावजूद उत्तर प्रदेश जैसा प्रदेश जहां अयोध्या, काशी, मथुरा तीनों है और केंद्र और राज्य में उनकी सरकार है जो इन तीनों की अहमियत जानते हैं, इन सब कोशिशों के बावजूद ये चुनाव सांप्रदायिक जमीन पर नहीं हो पा रहा है।
हम्म
आ, ये ये जमीन आ, आ, उन मुद्दों पर है जो किसी एक आम नागरिक के रोजमर्रा की जिंदगी से जुड़े होते हैं, और फिर आप उसे बाइफर्गेट करते हैं कि अलग अलग तबके पर उसकी क्या छाप है, कैसे वो रिएक्ट कर रहा है। उसमें खेती किसानी का मसला एक पहचान लेकर आता है, नौकरी पेशा लोगों का या नौजवानों का मसला एक पहचान लेकर आता है, और वही जाति भी एक पहचान है। इस आधार पर ही आ, मैं कहूं कि मीडिया में अपने किस्म से ये बहस हो रही है। जैसे हम अक्सर ये अफसोस करते हैं कि आप आप तो टीवी चैनल में रहे हैं और तमाम वरिष्ठ लोग रहे हैं, अब तो टीवी चैनल धधकती हुई आग के बीच बहस करते हैं ना, उनकी, उनकी शब्दावलियां, उनकी शब्दावलियों में वही सामंतीपन कि इनका गढ़ ध्वस्त हो गया, इनका किला ध्वस्त हो गया। अभी कल भी मैं डिबेट पर देख रहा था कि यूपी की महाभारत, यूपी की रामायण, तो ये शब्दावलियों का खेल है। उन्हीं में एक शब्दावली बड़ी दिलचस्प थी कि पहला चरण जाट लैंड, दूसरा चरण मुस्लिम लैंड, तीसरा चरण यादव लैंड, और चौथा चरण अब कौन सा लैंड है ये तो भाषा में आया नहीं।
तो मैं इसे कहता हूँ अजीत, ये ये सामाजिक न्याय का लैंड है। क्यों? क्योंकि यहाँ किसी एक जाति का वर्चस्व नहीं है और कई ऐसी जातियां हैं जो थोड़ी थोड़ी तादाद में इन पूरे इलाकों में बिखरी हुई हैं, जो नौ जिले इस चौथे चरण में हमारे सामने हैं। अब इसे आप कैसे देखेंगे कि ये ये कैसे रिएक्ट किए होंगे, आज उन्होंने कैसे वोट दिया होगा? तो इसे दो तीन हिस्सों में अगर बांटे, रुहेलखंड का हिस्सा अलग है, अवध का हिस्सा अलग है, बुंदेलखंड के थोड़े से इलाके हैं।
तराई अलग है, लखीमपुर खीरी पीलीभीत
बिल्कुल। तो मेरा ये मानना है कि आप खुद लखीमपुर में बैठे हुए हैं तो आपको पता होगा कि आजाद भारत में कैसे एक गृह राज्य मंत्री को प्रधानमंत्री जब वोट डालने आते रहे होंगे तो बड़ी सादगी से लोगों से मिल करके, लेकिन आज जब वो वोट डालने आए तो वो ऐसा लग रहा था कि क्या ही है, वो एक अजब दृश्य था। वो एक एक परिदृश्य है। सवाल जो है उस पूरे तराई बेल्ट में एक प्रमुख मुद्दा है और इन खेती किसानी करने वालों में एक बड़ी तादाद ओबीसी जातियों की, क्योंकि दलितों के पास तो आज भी जमीनें नहीं है, लैंड की ओनरशिप आप कहाँ देखिए एक परसेंट से भी कम है। तो उन ओबीसी जातियों के बीच किसानी की आइडेंटिटी के साथ भी नाराजगी है। वहीं दूसरी तरफ चाहे सीतापुर, हरदोई या इधर के इलाकों को मैं देख रहा था तो यहाँ राजभर हैं, जैसे संडीला में भी राजभर पार्टी ने अपने कैंडिडेट को उतारा है। बांदा फतेहपुर की तरफ आप आएंगे या इलाहाबाद के करीब की तरफ जाएंगे तो वहां कुर्मी यानी पटेल समुदाय भी बड़ी तादाद में है। और इस
यहाँ भी है, जहां मैं लखीमपुर खीरी में हूं, लखीमपुर खीरी में भी समुदाय है ओबीसी, कई वोट, कई सीटें ऐसी है, बीच में जोड़ रहा हूं चूंकि मैं यहाँ हूं और मैं आप ही लोगों को सुन रहा हूं, बीच में थोड़ा सा छेपक, जैसे निघासन सीट है, जो सीट
अब वहाँ भी
हम्म
उसकी अजय मिश्र टेनी की है, जहां से दो हज़ार बारह में जीते, बाद में उपचुनाव हुआ, बीच में सपा भी जीती, फिर अभी बीजेपी का कब्जा है। अब वहां देखेंगे एक लाख चालीस हजार ओबीसी वोटर हैं और एक लाख दस हजार दलित है। सीतापुर की कई सीटें हैं जहां दलित बहुल है और सही है, यहाँ जातियों का कॉम्बिनेशन थोड़ा दूसरा है, पासी है, राजभर है, मौर्य है, कुर्मी है, कुछ और जातियां वो जातियां हैं जो पश्चिम में नहीं है। तो ये इधर का अम्ब्रेला अलग है और शायद उनकी जातीय अस्मिता और जातीय पहचान वो भी थोड़ी अलग है।
हम्म बिल्कुल
जी
बिल्कुल, मैं इसीलिए अजीत जी इस बात पर जोर दे रहा हूं कि चौथा चरण इसीलिए किसी गढ़ जैसे केंद्र के रूप में नहीं तब्दील हुआ, वो सब बिखरी हुई जाती है। और अखिलेश यादव और समाजवादी पार्टी ने कोशिश की है कि ये वो जातियां रही हैं जो पिछले चुनाव में बीजेपी की तरफ गई थी, क्योंकि उसकी तमाम वजहें भी हैं। उनको ये बाकायदे कहा गया था कि भाई सपा में तो यादवों का ही भला हुआ, बसपा में जाटवों का ही हुआ, हम आपका सामाजिक न्याय करेंगे। लेकिन पिछले पांच साल में इन जातियों को अपने आप ये बात समझ में आई है। पटेलों की हत्या हुई, उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती घोटाला हुआ, कोई भी वैकेंसी ऐसी नहीं है जिसमें रिजर्वेशन फुलफिल हो। उनकी अपनी जातियों और जमीनों पर जो हमले हुए हैं वो सामने हैं। ये सब असर करेगा। नंबर दो बात कि इसको जब आप पॉलिटिकली एक इमेज क्रिएट करते हैं कि हम इन नाराज जातियों को अपने साथ जोड़ पा रहे हैं, तो यहां बीजेपी को नुकसान होता हुआ दिख रहा है। दलित वोट बैंक भी इंटैक्ट हो रहा है बसपा के साथ। बसपा एक बड़ा फैक्टर बन सकती, कुछ सीटें यहां निकल सकती है उनकी।
लेकिन फिलहाल सपा समाजवादी पार्टी गेन करती हुई दिख रही है, क्योंकि अखिलेश यादव ने कोशिश की है अपनी पुरानी छवियों को ठीक करने की, जैसे समाजवाद के साथ अंबेडकरवाद की बात करना, जाति जनगणना की बात करना, तो ये उन उन जातियों के प्रमुख सवालों को एड्रेस कर रहा है। जब इस देश का पिछड़ा प्रधानमंत्री कभी पिछड़ी जातियों के मुद्दों पर बात नहीं करता है, जैसे दलित राष्ट्र दलितों के ऊपर कोई अत्याचार हो तो दलित राष्ट्रपति केवल प्रेस कॉन्फ्रेंस में जाति बताने के लिए दलित है, उसके बाद वो दलित नहीं है। वैसे ही प्रधानमंत्री केवल चुनावी भाषणों में ओबीसी बनता है, लेकिन वो जाति जनगणना उसके लिए कोई सवाल नहीं है। ये ये दिक्कत उत्तर प्रदेश में नहीं है। उत्तर प्रदेश और बिहार में इन क्षेत्रीय दलों के होने के चलते हर जाति में एक राजनीतिक चेतना है, जो राजनीतिक चेतना राजस्थान, मध्य प्रदेश, गुजरात यहाँ नहीं है। वहां दो ही पोल हैं, आप एक बार इधर वोट देते हैं, एक बार उधर वोट देते हैं। लेकिन उत्तर प्रदेश में कम से कम हर जाति सजग है, इसलिए भले वो बार्गेन करने के लिए बीजेपी का साथ भी देती है, यह भी बात ठीक है, लेकिन इस बार मुझे लगता है अजीत जी की संविधान खतरे में है, यह बात धीरे धीरे समझ में आई है कम से कम नौजवानों में। और ग्राउंड पर जो सोशल जस्टिस के मूवमेंट चल रहे हैं, चाहे वो हाथरस का मूवमेंट हो, थर्टीन पॉइंट रोस्टर का मूवमेंट हो, या S C S T atrocity prevention act का मूवमेंट हो, उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती घोटाले के खिलाफ जो मूवमेंट हो, इन मूवमेंट्स ने भी पॉलिटिकल पार्टीज को अपना एजेंडा बदलने में दबाव बनाया है, जो अखिलेश यादव करने की कोशिश कर रहे हैं, मंडल बनाम कमंडल की जमीन पर इसे लाना चाह रहे हैं। और बाकी जो पुरानी पेंशन का मसला है, बिजली का मसला है, ये भी अगर असर डाल रहा है तो उन लाभार्थी समूहों में। और आखिरी बात अजीत जी, ये जो लाभार्थी समूहों की डिबेट छोड़ी जा रही थी, मैं अभी अपने ठीक पूर्व के वक्ता से सहमत हूँ कि कौन ये बहस करता है कि चाहे कुछ भी हो जाए सरकार तो बीजेपी की ही बनेगी, तो ये ये एक खास किस्म का नरेशन है। इसी तरह से जो लाभार्थी समूह है वो सब कुछ है। ठीक बात है, आपने बहुत अच्छा जिक्र किया, नमक खा के नमक हलाली नहीं करेंगे, तो बहुत सारे लोग तो समाजवादी पार्टी, बसपा, सुभाषपा, इन पार्टियों के भी तो नमक खाएं, तो ये कोई बहुत मैटर नहीं करता। जात इस देश की ऐसी सच्चाई है ना कि वो हम लोग यूनिवर्सिटी में हैं, प्रोफेसर जो बहुत पढ़े लिखे होते हैं ना, जब वो चाह देते हैं तो हर विद्यार्थी की जाति जान लेते हैं। तो ये उत्तर प्रदेश में हो रहा है कि भाजपा बैकफुट पर है। जी जी।
के पहले laxman yadav जी, जैसे पूरब और पश्चिम, पश्चिम में मैंने देखा अलग कॉम्बिनेशन है, उसको आप यादव लेन कहें या ना कहें, या जाट लेन कहें या ना कहें, वो आबादी के हिसाब से एक जुमला होता है, उस जुमले का इस्तेमाल हम लोग भी कर लेते हैं। जैसे रामपुर मुरादाबाद में पचास फीसदी मुस्लिम वोटर है, तो जाहिर है मुस्लिम बहुल है, पचास फीसदी बहुत बड़ी तादाद हो जाती है, और वो तादाद ही आजम खान को नौ बार लगातार विधायक बनाती है, या कहते हैं कि यहाँ कोई डिफीट नहीं हो सकती, फला बिरादरी के लोग हैं ये, तो ये होता है। ठीक है, शब्दों के चयन पे अपनी अपनी राय हो सकती है। अब laxman जी, पूरब और पश्चिम के फर्क को अगर पश्चिम से यहाँ तक आते आते चौथे दौर में, जैसे बाकी चारों मेहमानों को लग रहा है कि सपा की बढ़त है, बंसल जी को सौ सीट, किसी को सवा सौ लग सकती है, और लग रहा है कि सरकार बनाने की दिशा में अखिलेश यादव बढ़ रहे हैं। मैं इन्हीं लोगों के हवाले से कर रहा हूँ। तो पश्चिम से पूरब आते आते क्या बदलने की गुंजाइश दिख रही है आपको, या पूरब और पश्चिम में क्या फर्क दिखता है? हम ओबीसी के वोटों के रुझान या उनके नजरिए को या उनकी प्राथमिकता का आकलन करें तो?
अजीत जी, पहली बात ये कि मुझे यादव लैंड जाट लैंड से दिक्कत नहीं है, मैं तो बस खोज रहा हूं कि ब्राह्मण लैंड ठाकुर लैंड का।
क्योंकि मैंने भी लिख दिया था जाट लेन, इसलिए मैंने सफाई दे दी।
नहीं नहीं, बिल्कुल ठीक है, जहां जातियों की तादाद ज्यादा है वो अच्छी बात है। आ, ये तो मैं तो उस विमर्श में बात कर रहा हूँ, पांच परसेंट दस परसेंट आबादी होके भी कैसे एक तबके को क्लेम दिया जाता है कि वो नाराज हो गए तो सरकार चली जाएगी, तो वो एक अलग विमर्श है।
सही बात, सही बात
और बाकी आपने ठीक तुलना की, मैं कह रहा हूँ कि मेरा तो घर आजमगढ़ है और शरद गुप्ता जी कह रहे थे कि वो इलाहाबाद यूनिवर्सिटी के पढ़े हुए, तो मैं भी वहीं से पढ़ा हुआ हूँ और आज भी जबान से इलाहाबाद ही निकलता है। आ, मैं तो डर ये रहा हूँ कि अगली बार तो नंबर मेरे आजमगढ़ के नाम बदलने का भी है, तो वो तो आता हूँ
<laughs>
तो वो भी एक डर है मेरे सामने। अच्छा, आ, मसला दो तीन बिंदु छोटे छोटे कहूंगा अजीत जी।
जी।
पहली बात ये ना कि ये जो अपराध का की शब्दावली है, गुंडा कहने की, ये राजनीति में अपराधीकरण तो दिखता है और उसमें बहस होती है। मेरा सवाल ये कि समाज के भीतर जो अपराधीकरण होता है उस पर बहस खुली मन से क्यों नहीं होती?
हम्म हम्म
इसका रिफ्लेक्शन होता है, बहुत सारी दिक्कतें हैं समाज में, जो चीजें जैसा समाज रिएक्ट करेगा पॉलिटिक्स उससे इतर कहीं निर्वात में नहीं एग्जिस्ट करेगी। हमने अपने समाज में किस तरह से गुंडा और अपराधी तत्वों को खास पहचानों के भीतर रेखांकित किया और महत्व दिया, और आज भी नब्बे के पहले के भारत को देखें तो वो बिल्कुल अलग है, इस पे फिर कभी बात होगी। दूसरी बात मैं ये कह रहा हूं, एक छोटी सी टिप्पणी मुफ्त वाले प्रकरण पर हमारे वरिष्ठ लोगों ने कहा, मैं उसमें जोड़ दे रहा हूं। समाजवादी आंदोलनों का नारा हुआ करता था कि रोटी कपड़ा सस्ती हो, दवा पढ़ाई मुफ्ती हो, सारी चीज मुफ्त करना एक एक वेलफेयर स्टेट का काम ये है, पढ़ाई दवाई मुफ्त देना, क्योंकि आप स्टेट हैं और आप एक माचिस खरीदने वाला भी टैक्स देता है, तो किसी की जेब में पैसा है कि नहीं उससे ये तय ना हो कि उसे रोटी कपड़ा मकान और शिक्षा स्वास्थ्य रोजगार नहीं मिलेगा या मिलेगा।
हम्म, काम यही।
मैं विश्वविद्यालय में पढ़ाता हूं और आपके मंच पर चूंकि पचास पचपन हजार लोग देख रहे हैं, आप तो आ, मतलब आ, बहुत आ, दिलचस्प काम कर रहे हैं, लेकिन मेरा कहना यहाँ यह है कि नई शिक्षा नीति क्या है? जैसे किसानों के तीन कानूनों ने खेती और किसानी फसलों नस्लों को निजी हाथों में बेच दिया था, नई शिक्षा नीति ने भी निजी हाथों में बेच दिया। तो ये सवाल अगर धीरे धीरे लोगों तक नहीं जाएगा, शिक्षा का सवाल नहीं होगा, रोजगार का सवाल नहीं होगा। चरवाहा विद्यालय खोला था लालू ने और आज सबसे बड़े देश के घोटालेबाज लालू ही हैं, और तो देश में कोई घोटाला हुआ नहीं।
ये एक कितने लोगों ने पैसा लेकर भागा, लेकिन इमेज कैसे टैग कर दी जाती है। मायावती ने पंचशील विश्वविद्यालय की संकल्पना रखी थी और शिक्षा पर काम किया था, सामाजिक परिवर्तन पर काम किया था। तो ये जो दलित पिछड़ी जातियां हैं ना अजीत जी, मुझे लगता है कि इस समय उनको इतना तो समझ में आ रहा है कि थर्टीन पॉइंट रोस्टर जब आया तो दलित पिछड़े आदिवासी और संविधान को मानने वाले सवर्ण भी एक साथ खड़े होकर के लड़े। संविधान जब खतरे में है तो यह बात धीरे धीरे नीचे तक जा रही है कि स्कूल, कॉलेज, विश्वविद्यालय, और जब ये पश्चिम से पूरब की तरफ जाएगा ना, मैं अपने पूर्वांचल के मिजाज को जानता हूँ, वो मिजाज में बेशक थोड़ा सा किल्लत है वहां, लेकिन जिल्लत नहीं है, वो खुददारी है और वो कम से कम एक एक भरोसा रखती है।
हम्म हम्म
मेरे अपने बड़े पिताजी की बात करके अपनी बात खत्म कर रहा हूँ अजीत जी, उस जमाने में सबके भीतर का हिंदुत्व जागा था। विश्वविद्यालय के प्रोफेसर जो रातों रात कांग्रेस से भाजपाई हो गए, हिंदू बन गए, वैसे देश में बहुत सारे दलित पिछड़े भी बने थे। लेकिन अब उन्हें इतना समझ में आने लगा है कि इन्होंने नौकरी नहीं दी, सत्तर लाख का वादा किया था और साढ़े चार लाख का प्रचार कर रहे हैं। ये दिल्ली में मैं रहता हूँ, दिल्ली में प्रचार करने का मतलब क्या था?
हम्म
तो शिक्षा, रोजगार, स्वास्थ्य का सवाल और असल में जो सरोकारी मुद्दा है ना कि संविधान खतरे में है, दलित पिछड़े आदिवासियों का रिजर्वेशन खतरे में है, किसानी खतरे में, पढ़ाई, दवाई, सिंचाई खतरे में, ये पूर्वांचल में जाकर के कायदे से हिसाब लेगा।
हम्म
मैं ये कह रहा हूं कि ये जनता चुनाव लड़ रही है और उसने मन बना लिया है कि जिन्होंने उनको हास्यास्पद बनाया है उनको वो कम से कम सत्ता से तो बेदखल करेंगे ही, ये मुझे उम्मीद है। जी जी
दैनिक जागरण अखबार के बारे में उन्होंने कहा है कि वो बिल्कुल सरकार के,
तो अच्छा, मैं दैनिक कह के चुप होता लेकिन आपने पूरा ही ले लिया।
नहीं, दैनिक दैनिक जागरण, दैनिक जागरण ये अब रात की जो जागरण होते हैं माता के वहां तक सीमित हो गया है। वो सिर्फ माता का जागरण करता है, बाबा का जागरण कर रहा है और कुछ नहीं।
<laughs>
वैसे एक चीज और बता दूं कि, कि जब मायावती की सरकार बनी थी, जब मायावती की सरकार बनी थी, अजय
आपको पता है उसमें राहुल जोशी ने जो यो, योगी का इंटरव्यू किया ढाई घंटे का, उसका विज्ञापन छपा था,
नहीं, उसमें और एक चीज बताऊं, पत्रकार, हाँ,
शरद, मायावती की सरकार बनी थी तो उस वक्त एक बड़ा इशू था कि इन्होंने छापा था एक समय कि मायावती की बेटी है,
दैनिक जागरण है तो लाना या आज का अखबार दैनिक जागरण। हाँ।
और उसकी वजह से मतलब इतना दोनों के बीच में बैड ब्लड था और जाके माफी मांगी गई थी, माफी मांगी गई थी कि साहब हमें माफ कर दीजिए, गलती हो गई।
हल्ला बोल हुआ था उनके ऊपर, हल्ला बोल हुआ था,
तो ये लोग तो माफी मांगते रहते हैं और फिर वही
हम्म
हाँ हाँ,
काम करते हैं। तो अगर अखिलेश की सरकार बनी तो फिर माफी मांगेंगे।
चलिए, तो तो मैं मैं, मैं आप लोगों से
और फिर विज्ञापन लेंगे।
फिर विज्ञापन लेंगे, बिल्कुल।
शरद जी, माफी वाली बात आजादी के पहले तक जा रही है क्या?
मैं आप लोग
<chuckles>
<laughs>
<laughs>
आप कहीं काला पानी तो नहीं जा रहे हैं आप उधर?
नहीं, मैं कुछ नहीं कह रहा हूँ।
<laughs>
माफी वीर तक तो नहीं जा रहे हैं आप?
<chuckles>
<laughs>
<chuckles> बहुत महंगा नोट पे खत्म हो रहा है कार्यक्रम।
चलिए, देखिए प्रधानमंत्री ने भी तो किसानों से माफी मांगी ना कि मेरी तपस्या में कोई कमी रह गई, मुझे माफ कर दीजिए।
माफी।
तो ये परंपरा है, तपस्वी है, माफी भी मांग सकते हैं। बातचीत लंबी हो गई, हालांकि दिलचस्प है, मुझे भी अच्छा लगा, लास्ट में थोड़े इनफॉर्मल हुए। और दर्शकों आपसे अपील करता हूं कि लगातार, चूंकि अभी तीन दौर का चुनाव बाकी है, आप देखते भी रहे, सब्सक्राइब भी करें। और लक्ष्मण यादव, उनका भी अपना एक यूट्यूब प्लेटफॉर्म है। मैं चाहूंगा लक्ष्मण यादव, आप चाहें तो अपने यूट्यूब चैनल का नाम ले सकते हैं जिस पर।
आ, ये जी जी मेरे नाम से ही है, डॉक्टर लक्ष्मण यादव नाम से ही है।